नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम फिर चर्चा करने जा रहे हैं कोविड-19 के बारे में, जो हम हर हफ्ता करते आए हैं। हमारे साथ है डॉक्टर सत्यजीत रथ और हम शुरू करना चाहेंगे जो वैक्सीन सर्टिफिकेट की बात की जा रही है कई देशों से, वहां पर हमारी भारतवर्ष की वैक्सीन की लगता है वैक्सीन की या तो सर्टिफिकेट की कीमत नहीं है। सत्यजीत, सवाल ये है कि जब ये कहा जा रहा है, जैसे ब्रितानिया अभी कह रहा है कि आपका Covishield वैक्सीन को तो हम मानते हैं, तो गया तो हमारे यहाँ से ही है, पर आपके सर्टिफिकेट को नहीं मानते। इसका मतलब क्या हुआ कि हम यहाँ से अगर ब्रितानिया जाते हैं, यूनाइटेड किंगडम जाते हैं, तो हमारी 10 दिन की फिर भी वहां पर क्वारंटीन में काटनी पड़ेगी?
बिल्कुल, इसमें पिछले चंद दिनों से जो बातें चल रही है उन, उन बातों को हमने थोड़ा विस्तार में समझना चाहिए। पहले तो यूं बात हो रही थी कि हमारी वैक्सीन्स को, हमारे टीकों को नहीं माना जा रहा, और फिर जोर शोर से बात होने लगी कि Covishield का टीका तो बर्तानिया में इजाद हुआ टीका है, तो उसे कैसे ना माने, यहां से बना के बर्तानिया को भेजा जा रहा था टीका, तो उसे काहे ना माने। फिर ये बात सामने आई कि टीके को नकारा नहीं जा रहा, लेकिन हमारी जो प्रणाली है, हमारी जो व्यवस्था है कोविन के ऐप के जरिए करी जाने वाली, उस पे बर्तानिया को भरोसा नहीं है। अब इसमें मजे की बात यह है कि हमारी किसी भी व्यवस्था और किसी भी प्रणाली पर भरोसा नहीं करते अमीर देश, बर्तानिया हो, यूरोप हो, अमेरिका हो, कोई भी हमारी किसी भी प्रणाली पे भरोसा नहीं करते। यूं कहते बार बार होते हैं कि हमारी सारी regulatory regime soft regulatory regimes होती है। इसका मतलब ये है, मतलब साफ कहे बगैर कहे जाते हैं कि इनके यहां भ्रष्टाचार बहुत है। इस कोविन ऐप के बारे में जो बात हो रही है उसके, उसकी अंदरूनी समस्या यही है कि आप बाहर सड़कों में जाके एक वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट खरीद सकते हैं, तो इसलिए भरोसा नहीं कर रहे। या अरे भैया, अगर इसलिए भरोसा नहीं कर रहे तो पासपोर्ट का भी भरोसा नहीं है, तो ड्राइविंग लाइसेंस का भी भरोसा नहीं है, और फिर जो Covishield आप सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से खरीद के ले जा रहे हो और यूरोप में, uk में कोवैक्स इनिशिएटिव को के लिए WHO को दे रहे हो, उस पे भी तो भरोसा नहीं करना चाहिए। ये क्या इंसाफ हुआ कि एक चीज पे ना भरोसा है लेकिन बाकी चीजों पे भरोसा है। तो इस तरीके की बातें हो रही है। इन्हें हमने एक और चौड़े ढांचे में देखना चाहिए और इस ढांचे में दो हायरार्कीज हैं, दो श्रेष्ठता की श्रृंखलाएं हैं। एक तो ये है कि अमीर देश गरीब देशों से ऊंचे हैं और दूसरी तो ये है कि पूंजीवाद की जो स्पर्धा है, जो अमीर कंपनियां हैं वो गरीब कंपनियों से कहीं बढ़कर विश्वसनीय हैं, भरोसेमंद है। इस तरीके की सोच है और ये दोनों सोचें इस गड़बड़ी के पीछे हैं।
तो ये दिलचस्प की बात तो ये है कि यहाँ से वैक्सीन जा सकता, अब जो आपने जो कहा वो विश्वसनीय है क्योंकि वो हमारी काम की चीज है, पर हिंदुस्तानी भाई जो है, बहन जो है, वो काम के नहीं है, तो उनको बाहर रखा जाए। जो पहले भी बात हुआ करती थी, जो ये पिछड़े हुए मुल्क है उन पर विश्वास नहीं है, उनके लोग बड़े बीजाणु जीवाणु लेके आते हैं, तो उनको जितना बाहर रख सकते उतना अच्छा है। लोग को बाहर रखना चाहिए, पर वहां से जो चीजें आती है वो तो हमें चाहिए, तो उसको हम ले लेते हैं। वही चीज दोबारा हमारे सामने पेश हो रही है।
तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि चुन चुन के यकीन करा जा रहा है। जो चीजें अपने काम की है उन उन पे किसी ना किसी तरीके से भरोसा कर लो। जिन चीजों के लिए, जिन बातों के लिए अपना कोई सीधा फायदा नहीं है, खास करके पूंजीवादी फायदा नहीं है, उन उनके बारे में भरोसे को लेकर बाकी चर्चा शुरू कर दो। जो बर्तानिया के राजदूत ने कहा है वो यही तो है। उन्होंने कहा है कि चर्चा जारी है, बातें हो रही है कि वहां बर्तानिया की जो एनएचएस की सिस्टम है उसके और कोविन के सिस्टम के बीचों बीच बड़ी घमासान चर्चा हो रही है और जल्द ही कुछ ना कुछ हल तो निकल आए।
मतलब कि अगर हमारी औकात है देश की हिसाब से तो शायद वो मान ले, पर हमारी उनकी हाथ मरोड़ने की कितनी शक्ति है वो देखने की बात है। तो ये ये आपकी कहने का मतलब है कि ये चर्चा चल रही है दोनों देशों के बीच में।
बिल्कुल, लेकिन मैं इसको फिर, जैसे कि मैं बार बार कहता हूँ, इस मुद्दे को मैं अंतरराष्ट्रीय दृष्टिकोण से अंतरराष्ट्रीय दृष्टिकोण तक ले आना चाहता हूँ। और मैं ये याद दिलाना चाहता हूँ अपन सबको कि अपन जो दिल्ली, बंबई, बंगलोर, हैदराबाद में रहते हैं, उच्च मध्यम वर्ग में शामिल हैं, वो जब भारत के छोटे गांवों के ग्रामीण इलाकों के बारे में, खास करके जिन्हें हम बीमारू राज्य कहते हैं, ऐसे राज्यों के बारे में सोचते हैं, तब बिल्कुल इसी तरीके से सोचते हैं कि उनके आंकड़े भरोसेमंद नहीं हैं, उनकी व्यवस्थाएँ, प्रणालियाँ भरोसेमंद नहीं हैं, न जाने क्या क्या करते रहते हैं। भ्रष्टाचार तो यूँ है कि ये सब हम ऐसे शहरों में बैठ के करते, कहते हैं जहाँ पे हमारी सुविधा के लिए हम कर रहे हुए भ्रष्टाचार को हम अनदेखा कर देते। भूलना नहीं चाहिए ये हमने कि कोविड की महामारी को लेकर हम बिल्कुल इसी तरीके से ग्रामीण भारत से के बारे में सोचते आए।
और एक दूसरे दूसरे राज्यों के बीच में भी इस तरह के बातें चलती है। पर इस पे आपने जो एक चीज उठाया तो वो एक दिलचस्प है, अहमियत भी रखती है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे क्या होना चाहिए यह चीजों के लिए। जैसे ऐसे प्लेटफॉर्म्स है, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स है एयर ट्रैवल के लिए, ये तो रेगुलेटरी जो क्या कह सकते हैं एक दूसरे देशों के बीच में रेगुलेटरी इश्यूज जो है जो है उसको तय करने के लिए WHO है। इन प्लेटफॉर्म्स को लेके कैसे ट्रैवल को या एक दूसरे देशों के बीच में यातायात कैसे स्थापित स्थापना की जानी चाहिए, इसके बारे में चर्चा होनी चाहिए थे। एक अंतरराष्ट्रीय दृष्टिकोण इस पे होना चाहिए था। इस जगह पे एक संकीर्ण राजनीतिक दृष्टिकोण है हर मुल्क के अंदर कि हम दूसरे मुल्कों को किस नजरिए से देखें और वहां अमेरिका अंग्रेज को कैसे देखें, european union के मुल्क अंग्रेज और अमेरिका को कैसे देखें, ये झगड़ा भी दोनों दे, इन देशों में चल रहा है। तो एक अंतरराष्ट्रीय स्तर पे एक बहुत बड़ा फेलियर हमको देखने को मिल रहा है।
अपन इन चर्चों में पिछले साल भर से बात करते आए हैं कि ये जो एक पूरी दुनिया में साझा समझ तैयार होनी चाहिए थी महामारी के खिलाफ, और सारे देशों ने इकट्ठे दुनिया के बारे में सोचना चाहिए था। हर हमेश, हर बात को लेकर, महामारी के आंकड़ों को लेकर, उन आंकड़ों को कैसे इकट्ठा किया जाए, इन व्यवस्थाओं को लेकर, इन प्रणालियों को लेकर, टीकों की इजाद को लेकर, टीकों को लेकर जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के लिए चौखट बनानी चाहिए थी उसको लेकर, टीके कैसे वितरित होने चाहिए, इस सोच को लेकर ये सारे मुद्दे WHO के मार्फत होने चाहिए थे ताकि एक साझा समझ और एक साझा प्रणाली बने। ये हमने पिछले साल से किया नहीं है। दुनिया के हर देश ने, खास करके दुनिया के अमीर देशों ने इसे बार-बार नकारा है। दुनिया के सारी कंपनियों ने जिन्होंने ये बड़े ऊंची आवाज में कहा है कि हमने ईजाद किए हैं टीके, जो कि सरासर झूठ है। अच्छा, सरासर नहीं लेकिन झूठ तो है। इन सब ने इस साझे समझ को नकारा है। वैक्सीन पासपोर्ट को लेकर यही बात होनी थी। वैक्सीन passports एक बिल्कुल विषमतावादी सोच है इस चौखट में, क्योंकि ये ऐसी अवस्था में सामने आए हैं जहां दुनिया के सारे लोगों तक टीके पहुंचे नहीं हैं। जब लोगों तक टीके पहुंचे नहीं हैं तब आप उनसे ये कैसे कह सकते हैं कि आपने टीके अगर नहीं लिए हैं तो आपको ये नहीं मिलेगा, वो नहीं मिलेगा, ये इजाजत नहीं मिलेगी, वो इजाजत नहीं मिलेगी। आप भले ही अमेरिका में ये कह सकते हैं क्योंकि अमेरिका में टीके, टीकों की उपलब्धि है, टीके सबको मिल सकते हैं, ना लेने वाले लोग अपनी राजनीति के लिए टीकों को नकार रहे हैं, लेकिन बाहर, अमेरिका के बाहर लोगों तक टीके पहुंच नहीं रहे हैं। ऐसे लोगों से एक, हम आपको टीके देंगे नहीं और दूसरी ओर से आप टीकाकृत नहीं हैं इसलिए आपको ये फलां ढका सुविधा, फलां ढका इजाजत नहीं मिलेगी, यह कौन सा इंसाफ है? इस अवस्था तक अपन पहुंचे हैं।
कहने का कहने का मतलब ये है कि आपका सामान हम लेंगे, वो खरीदेंगे, आपके मार्केट लेंगे पर आपको नहीं लेंगे। ये बुनियादी बात इस नजरिए से निकल के आता है। और आखिरी सवाल आपको ये है कि अभी टीकों के विषमता के बारे में आपने ए, कुछ बातें रखी, बता सकते हैं इस वक्त टीकों की विषमता जैसे अफ्रीका हो, एशिया है, लैटिन अमेरिका है, और जो जिसको अमीर देश कह सकते हैं, european union के कुछ राज्य हैं और अमेरिका है, तो उसमें विषमता किस दर्जे पे है?
अब विषमता का और एक उदाहरण देता हूँ जो पिछले चंद दिनों में उभर के सामने आ रहा है, और वो ये है कि जो यूरोप अमेरिका में टीके चल रहे हैं उनके तीसरे डोज की बात हो रही है। तीसरे डोज की बात हो रही है इजराइल में, तीसरे डोज की बात हो रही है अमेरिका में, तीसरे डोज की बात हो रही है बर्तानिया में, european union ने। ये तीसरा डोज किस लिए है? ये तीसरा डोज इसलिए नहीं है कि दो डोज गंभीर बीमारी से और मौत से बचाने के लिए काफी नहीं है, बिल्कुल काफी है। तो फिर तीसरा डोज क्यों चाहिए है? तीसरा डोज इसलिए चाहिए है कि टीकों का जो फैलाव, बीमारी का जो फैलाव है, उस फैलाव से तीसरा डोज देने से और थोड़ा और थोड़ा ज्यादा बचाव हो सकता है। अब यूँ सोचिएगा कि इन हालात में जब दुनिया के, खास करके गरीब देशों के नागरिकों के लिए पहला डोज भी नहीं मिला है और इसलिए गंभीर बीमारी से और मौत से बचाव उनका नहीं हुआ है, तब जाके दुनिया के अमीर देश अपनी प्रणालियाँ ऐसी बना रहे हैं कि टीके ना गरीब देशों की नागरिकों तक पहुँचे उनको मौत से बचाने के लिए, बल्कि अपने नागरिकों के पास तीसरे डोज के रूप में पहुँचे फैलाव की रफ्तार कम करने के लिए। इसे विषमता ना कहें और कोविड विषमता ना कहें तो और क्या कहें।
और इस पे सिर्फ इतना ही हम जोड़ना चाहेंगे कि ऐसे लोग भी शामिल हैं जिनको कोई टीका नहीं मिला है, जिसको हम फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स कह, कहते हैं, ताकि कोविड बीमारी जब फैलता है तो वो पहले सारी के लोग हैं जो कि इस बीमारी से लोगों को रक्षा करने के लिए अस्पताल और दूसरे जगहों पे अब वो तैनात है। उनको भी उनको भी बहुत जगहों पे अभी तक पहला टीका नहीं मिला है। यहाँ तीसरी टीका सबको देने की या तो उन लोगों को देने की बात हो रही है जो कि 45, 50, 60 के ऊपर है। तो ये विषमता जो सत्यजीत ने बताया कि ये विषमता एक भयानक विषमता है जो इस वक्त दुनिया में फैल रही है। आज हम इस चीजों के बारे में चर्चा तो कर रहे हैं, पर अगले किसी वक्त इन इस चीज पे भी आएँगे कि जो बात कही गई थी कि डब्ल्यूटीओ की जो ट्रिप्स के अंदर जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की वेवर की बात हो गई थी कि कोविड-19 बीमारी के लिए वैक्सीन और दवाइयों के बारे में एक छूट दी जाएगी, वो अभी तक उसका कोई कदम जमीनी तौर पे अभी तक नहीं लिया गया है।
और अभी भी वह चीज देखने को मिल रहा है कि कुछ चंद कंपनियों के पास ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है और ये अभी भी वो मार्केट कैसे ली जा सकती है उसकी तलाश में है, न कि कैसे दुनिया को बचाया जा सकता है कोविड-19 की प्रभाव से। आज के लिए इस, इस चर्चा को ही खत्म करते हैं। आइएगा न्यूज़ क्लिक वेबसाइट पे और हमारे इस तरह के चर्चाओं के जरूर देखिएगा।